Hey guys, how are you all? I hope you all are fine और स्वागत है आपका फिर से इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे Indus Valley Civilization के बारे में। अब तक मैंने आपको बता दिया है Pre History क्या होती है, Proto History क्या होती है, हिस्ट्री क्या होती है और साथ में हमने बात करी है स्टोन एज के बारे में। स्टोन एज जैसे ही आगे बढ़ती है तो वहाँ पर एक एज आती है चालकोलिथिक एज। चालकोलिथिक एज जो होती है दोस्तों वो कंटेम्प्ररी होती है Indus Valley Civilization या हड़प्पा सिविलाइजेशन के। तो आज हम बात करेंगे हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में, बेसिक फैक्ट्स हम जानेंगे, इसके बाद मैं और वीडियोस लाऊंगा इसके एडवांस फैक्ट के बारे में। तो हड़प्पा सिविलाइजेशन की अगर हम बात करें तो पहली बात, इसका जो रफली टाइम पीरियड है वो 2500 बीसी से लेके 1700 बीसी के आसपास है। कहीं पर 1750 भी है, कहीं पर 2800 बीसी से भी स्टार्ट होता है। अब ये बीसी और एडी क्या होता है ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, फिर भी मैं आपको एक एक रफली बता देता हूँ ब्रीफ में। जो एडी होता है दोस्तों, एडी मतलब वो टाइम होता है जब जो ईसा मसीह है उनका जन्म हो जाता है, क्राइस्ट का, जीसस का जन्म होने के बाद का जो समय होता है वो एडी में काउंट होता है। जैसे मान लीजिए मैं अभी की हम बात करें तो 2020 चल रहा है, तो 2020 एडी चल रहा है ये, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के जन्म को 2020 साल हो चुके हैं। उससे पहले का जो टाइम है वो सब बीसी में आता है। तो अगर मैं ये आज मैं ये बोल रहा हूँ कि हड़प्पा सिविलाइजेशन 2500 बीसी की बात है, 2500 बीसी में था इंडिया में, तो उसका मतलब यह है आज से करीब 5000 साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ। तो उम्मीद आपको समझ में आया होगा बेसिकली बीसी और एडी में क्या फ़र्क होता है। तो हड़प्पा पे वाप, वापस आते हैं। और हम हड़प्पा की बात करें दोस्तों तो हड़प्पा सिविलाइजेशन जो है ये 2500 बीसी से स्टार्ट होता है और 1700 बीसी तक चलता है। बहुत ही ज़्यादा अर्बन सिविलाइजेशन थी, यहाँ के जो लोग थे काफ़ी शहरी थे, जैसा माहौल आज आपको मिलता है बल्कि इससे अच्छे माहौल में वो लोग रहते थे। ड्रेनेज सिस्टम बड़ा अच्छा था इनका। तो आखिर इसके बारे में पता कैसे चला हड़प्पा के बारे में? ऐसा है दोस्तों, हुआ ये कि 1921 से पहले हम लोग ये माना करते थे कि हमारे जो इतिहास शुरू होता है वो वैदिक से शुरू होता है, यानी कि जब से आर्यंस इंडिया में आते तब से शुरू होता है। लेकिन 1921 में ऐसा क्या हुआ, 1921 में एएसआई, यस उसी एएसआई की बात कर रहा हूँ जो आप देखते हैं ताजमहल पर, आगरा किले पर और जितने हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं वहाँ पर, उनको प्रोटेक्ट करता है एएसआई। इतना पुराना है एएसआई। तो 1921 में एएसआई के डीजी थे जॉन मार्शल, उनके अंडर एक पर्सन थे दयाराम साहनी, यस इंडियन थे। उन्होंने खोज की एक जगह की जिसका नाम था Harappa. Harappa is a name of a city in Harappa civilization, क्योंकि इसमें खोजा जाने वाली जगह पहली जगह हड़प्पा ही थी, इसीलिए इस सिविलाइजेशन को नाम दिया गया हड़प्पा सिविलाइजेशन। तो दयाराम साहनी ने बताया कि भाई ऐसा है कि ये जो सिविलाइजेशन है ये तो बहुत पुरानी है, और इसकी खोज ऐसे हुई थी दोस्तों कि ब्रिटिशर्स जो थे वो रेल लाइन बिछा रहे, तो रेल लाइन बिछाते वक्त जो खुदाई की गई तो वहाँ पर कुछ ईंटें निकली, उन ईंटों को निकाल के रेलवे में लगाने लग गई है। लेकिन बाद में जब पता किया तो पता चला अरे ये जो ईंटें तुम लगा रहे हो ना, ये आज से करीब चार हज़ार साल पुरानी ईंटें हैं, समझ रहे हैं आप।
तो वो ईंटें जब वो लगाने लगे तब उन्हें पता चला और ऐसे ही पहली सिटी की खोज की गई दयाराम साहनी के द्वारा 1921 में, जिसका नाम था हड़प्पा सिटी। आपको मुझे कमेंट में बताना है हड़प्पा सिटी किस नदी के किनारे थी। ज़्यादातर जो सिविलाइजेशन थी, चाहे वो हमारी इंडस सिविलाइजेशन हो या चाइना की सिविलाइजेशन हो, ये किसी न किसी रिवर के किनारे थी, चाहे मेसोपोटामिया की हो। तो आपको बताना है हड़प्पा सिटीज़ को खोजा गया वो किस रिवर के किनारे थी। अगर आप सोच रहे हैं इंडस रिवर तो आप गलत सोच रहे हैं। तो पहला नाम इसका मिला हड़प्पा सिविलाइजेशन, दूसरा इसको नाम मिला दोस्तों वो था इंडस सिविलाइजेशन, क्योंकि ये इसकी ज़्यादातर जो सिटी जो मिली थी वो इंडस रिवर यानी कि सिंधु नदी के आसपास मिली थी। इसके बाद एक साल बाद 1922 में दूसरे एक पर्सन आए जिसका नाम था रा, जिनका नाम था राखल दास बनर्जी। राखल दास बनर्जी ने दूसरी सिटी को खोजा जिसका नाम था मोहनजोदारो। मोहनजोदारो जिसका हिंदी में हम मतलब होता है मुर्दों का टीला। तो उस सिटी को खोजा गया, दूसरी सिटी थी मोहनजोदारो। और इसके अंडर ही दोस्तों क्या मिला, एक स्नान गृह मिला, एक स्विमिंग पूल टाइप का वहां पर मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो दो सिटी स्टार्टिंग में खोजी गई इसका काफ़ी सिग्निफिकेंस रहा। इससे इंडियन जो हिस्ट्री है उसमें पता चला कि हम इंडियंस शुरू से विलेज में रहे नहीं थे, हम लोग अर्बन लोग थे, अर्बन सिविलाइजेशन हमारी थी। तो आप एक बार नोटिस करिएगा, जब मैं आपको आगे ही बताऊंगा अगले वीडियो में वैदिक सिविलाइजेशन के बारे में। तो वैदिक जो लोग थे देवर पेस्टोरल, यानी कि एक तरीके से वो यूज़ करते थे आ, एक तरह से मतलब खेतीबाड़ी वो किया करते थे। लेकिन जो अर्बन सिविलाइजेशन थी हड़प्पा के लोग वो काफ़ी ज़्यादा अर्बन थे, आई I mean mean, वो शहरी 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 लोग ज़्यादा थे, शहर में ज़्यादा रहते थे, उनका रहन सहन भी वैसा ही था। सरप्लस फूड होता था वहाँ पर, खूब ज़्यादा फूड हुआ करता था। इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो काव से परिचित नहीं थे, गाय से परिचित नहीं थे। उनकी जो सील मिली है उन पर एक जो बैल होता है उसकी वो पूजा करते थे, भूत प्रेत में वो बिलीव करते थे। वहाँ पर एमुलेट्स यानी कि तावीज़ मिले हैं। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर किसी तरह का कोई मंदिर नहीं मिला है। There is no temple in Indus Valley Civilization as of now, अभी तक तो नहीं मिला है, आगे मिल जाए तो कुछ पता नहीं है। और दोस्तों ये जो लोग थे ये पढ़े लिखे लोग थे, ये लिखते थे। वो क्या लिखते थे ये अब तक हम पता नहीं कर पाए हैं। इंडस की जो स्क्रिप्ट है वो स्क्रिप्ट अभी तक हम लोग पता नहीं कर पाए हैं, उसको पढ़ नहीं पाए हैं। पता नहीं पढ़ पाएंगे भी या नहीं, लेकिन अभी भी कोशिशें जारी हैं। उम्मीद है कि जिस जब ये पढ़ लिया जाएगा तो हमें इनके बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी। तो ये मैंने दोस्तों आपको बताया इंडस के बारे में। ये जो एरिया इसका फैला हुआ है ये आपको बता देता हूँ, ये इंडिया का जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर और पाकिस्तान में ये एरिया है। इसके कुछ साइट्स मैं बता देता हूँ, जैसे कि लोथल और आ, कई सारी साइट्स है, राखी गढ़ी है और हड़प्पा मैंने बता दिया, मोहनजोदारो मैंने आपको बता दिया, दाइमाबाद है, आलमगीर है, ओके, मांडा है, ये काफ़ी सारी जो सिटीज़ हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये सारी सिटीज़ इंडस के आसपास ही बसी हुई है। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा ये सारी बातें, जो बेसिक बातें हमने जानी है इंडस के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। यूपीएससी, एसएससी, बैंकिंग सभी जगह कहीं ना कहीं ये पूछा जाता है। आई थिंक बैंकिंग में नहीं आता मे बी, लेकिन हाँ एसएससी में तो पक्का ये पूछा जाएगा। तो ये कुछ बेसिक मैंने आपको कम टाइम में ज़्यादा नॉलेज देने का ट्राई किया है। अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो तो शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। अगर अब तक आपने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे फर्दर अगर मैं कोई और वीडियो ऐड करूंगा तो आप उसे मिस ना कर पाएँ। So that's all, thank you so much, take care.